पेशाब में अगर खून आता है तो उसे रक्तमेह कहा जाता है। रक्तमेह के रोग में गुर्दे में गड़बड़ी होने के कारण रक्त पूरी तरह नहीं छन पाता है। अगर आपके पेशाब में खून आ रहा है और आप इस बात से बहुत परेशान हैं तो आज की वीडियो में हम पेशाब में खून आने के कुछ घरेलू इलाज बताएंगे, तो हमारे साथ बने रहें और वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। लगभग 12 ग्राम आंवला और 12 ग्राम हल्दी को मोटा मोटा पीसकर रात को पानी में डालकर भिगो दें। सुबह इस पानी को छानकर पीने से पेशाब में खून आने का रोग दूर होता है। एक ग्राम भुनी हुई फिटकरी को सुबह और शाम पानी के साथ लेने से पेशाब में खून आना बंद हो जाता है। चंदन को चावल के धुले पानी में घिसकर इसमें मिश्री को मिलाकर सुबह शाम खाने से रक्त में ठीक हो जाता है। लगभग छः ग्राम सफ़ेद चंदन का चूरा लेकर रात को पानी में भिगो दें। सुबह इस पानी को छानकर पीने से पेशाब में खून आना बंद हो जाता है। चार चम्मच चंदनासव को थोड़े से पानी में मिलाकर चाकसू के 21 बीजों के साथ सुबह भोजन करने के बाद और रात को भोजन करने के बाद दोनों समय लेने से पेशाब में खून आना बंद हो जाता है। 50 ग्राम जौ को 500 मिलीलीटर पानी में डालकर उबाल लें। जब उबलने पर पानी आधा बाकी रह जाए तो उसे उतारकर दिन में तीन बार पीने से पेशाब में खून आना बंद हो जाता है। 10 से 20 ग्राम लोगरा सब को बराबर मात्रा में पानी में मिलाकर सुबह शाम भोजन के बाद खाने से पेशाब साफ आने लगता है। 40 मिलीलीटर त्रिफला का काढ़ा सुबह शाम भोजन के बाद सेवन करने से पेशाब में खून आना बंद हो जाता है। आधे से दो ग्राम सफ़ेद जीरा को मिश्री के साथ पानी में घोंटकर रोज दो तीन बार लेने से रक्त में के रोग में लाभ होता है। लगभग आधे से एक ग्राम सुहागे की खील को शहद मिले पानी में घोंटकर सुबह शाम पीने से दूषित पेशाब भी ठीक हो जाता है। कचनार के फूलों का काढ़ा सुबह शाम लेने से पेशाब में खून का आना, रक्त प्रदर और रक्त का बहना ठीक हो जाता है। 10 मिलीलीटर हरी दूब का रस रोजाना दो तीन बार मिश्री के शरबत में मिलाकर पीने से रक्त में के रोग में लाभ होता है। पाषाण भेद को दूध में घिसकर सुबह और शाम चाटने से बच्चों के पेशाब की गंदगी दूर होती है। पेशाब में खून आने पर पाँच ग्राम से दस ग्राम गुलर की छाल या दो से चार फल लेकर पीसकर और घोंटकर चीनी को मिलाकर दूध के साथ खाने से मूत्र के रक्त आने का रोग पूरी तरह से ठीक हो जाता है। 10 से 20 मिलीलीटर सिनुआर के पत्तों का रस सुबह शाम खाने से गुर्दे की सूजन मिट जाती है और पेशाब में रक्त का आना बंद हो जाता है। इसके साथ ही सिनुआर, करंज, नीम और धतूरे के पत्तों को पीसकर गरम गरम ही गुर्दे के स्थान पर बांधने से लाभ होता है।
अनंत मूल की फांट या घोल को 50 से 100 मिलीलीटर की मात्रा में गुरुच और जीरा के साथ लेने से पेशाब की जलन कम होती और पेशाब करने में परेशानी नहीं होती। गुर्दे की सूजन में पीले फूलों वाली हुरहुर के पत्तों को पीसकर नाभि के दाएं बाएं भाग में लेप करने से लाभ होता है। बड़ी लौना की फांट या घोल को 40 से 80 मिलीलीटर की मात्रा में सुबह शाम लेने से गुर्दे की सूजन में लाभ मिलता है, जिससे पेशाब में खून आना बंद हो जाता है। बड़ी लौना के बीजों के एक से दो ग्राम चूर्ण खाने से रक्तमेह के रोग में लाभ मिलता है। इसको साग के रूप में भी खाना लाभदायक होता है। गुर्दे के रोग में गाजर के बीज का चूर्ण सुबह शाम एक से तीन ग्राम की मात्रा में लेने से लाभ मिलता है। पेशाब के साथ अगर मवाद निकलता हो तो ऐसे में आंवला के रस या काढ़े में शहद और हल्दी को मिलाकर खाने से यह रोग ठीक हो जाता है। तीन से छः ग्राम नागर मोथा को दूध में पीसकर और घोलकर सुबह और शाम पीने से पेशाब में रक्त आने का रोग दूर होकर पेशाब साफ आने लगता है। कचूर की फांट या घोल को सुबह शाम खाने से पेशाब साफ आने लगता है। इक्कीस बीज चाकसू के और पाँच ग्राम सफ़ेद चंदन को रात में पानी में भिगोकर सुबह उस पानी को छानकर पीने से पेशाब में खून का आना ठीक हो जाता है। अतिबला की जड़ का काढ़ा 40 मिलीलीटर की मात्रा में सुबह शाम सेवन करने से पेशाब में खून का आना बंद हो जाता है। तो ये थे पेशाब में खून आने से संबंधित कुछ घरेलू उपचार जो हमने इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों तक साझा की है। हमें उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें।